सो हेलो गाइस, तो आज मैं जो सीरीज़ एक्सप्लेन करने जा रही हूँ वो आज ही रिलीज़ हुई है। ये एक न्यू जनरेशन एजेंट की स्टोरी है जो एक्सीडेंटली कल्टीवेटर्स की दुनिया में पहुंच जाता है। इस सीरीज़ में आपको भरपूर एक्शन, Fantasy, ड्रामा और मार्शल आर्ट स्किल्स देखने को मिलेंगे। तो चलिए इस सीरीज़ की एक्सप्लेनेशन को शुरू करते हैं। ये कहानी है एक एजेंट की जो पैसों के लिए काम करता है। सीरीज की शुरुआत में तियानजी अपने बारे में बताते हुए कहते हैं कि मैं अपने काम में बहुत माहिर हूँ। मैं जिस काम को भी करता हूँ उसकी सक्सेस रेट हंड्रेड परसेंट होती है, लेकिन मेरे भी अब कुछ उसूल हैं। मैं वही काम लेता हूँ जिसे मैं करना चाहता हूँ, भले कोई मुझे कितनी भी कीमत क्यों ना दे। मैं वो काम नहीं करता जो मैं नहीं करना चाहता। और आज नेशनल सिक्योरिटी सीक्रेट को चुरा लिया गया है जिसे वापस लाने का काम मुझे मिला है। और तियानजी की फाइटिंग स्किल्स दिखाई जाती है जो कि वाकई बहुत अच्छी थी। तियानजी सभी गार्ड्स को हराकर एक बॉक्स तक पहुंचाता है। वो बॉक्स को खोलता है जिसमें एक टावर थी। उसे छूते ही तियानजी एक बहुत अट्रैक्टिव फोर्स फील करता है जिसे वो उस टावर को छोड़ भी नहीं पा रहा था। तभी वहाँ के गार्ड्स भी आ जाते हैं और शूट करने शुरू कर देते हैं और फिर वो लोग एक बॉम्ब भी ब्लास्ट करते हैं और ये सीन यही कट हो जाती है। और अगले सीन में हमें वो किसी की फनरल भी दिखाई जाती है जहां बैठे लोगों को उस इंसान के जान का कोई दुख नहीं था, बल्कि ये लोग बहुत ज़्यादा हैप्पी थे। इन्हें लग रहा था कि इन पर से एक बोझ सा हल्का हो गया है। मोजी जिसकी ये फनरल है उसकी पर्सनल मेड केर भी अंदर से बहुत ज़्यादा वो खुश थी, पर क्योंकि मोजी एक राजघराने का लड़का है तो उसका अंतिम संस्कार धूमधाम से तो करना ही था, इसीलिए मोजी के लिए ना चाहते हुए भी केर को अब कुछ अच्छे शब्द बोलती है। लेकिन वो नोटिस करती है कि वहाँ आए लोग अच्छे से रो नहीं रहे थे, इसीलिए वो अपनी कमर पर पैसों की पोटली को थपथपाती है, जिसको देखकर वहाँ सब लोग रोने का नाटक शुरू कर देते हैं क्योंकि रोने के लिए इन्हें पैसे मिलने वाले थे। फिर ढोल बाजे वाले भी शुरू हो जाते हैं, जिससे अब लग रहा था कि हाँ यहाँ किसी का फनरल चल रहा है। लेकिन फिर वहाँ पे शहनाई बजाने वाले की नज़र मोजी की ताबूत पर पड़ती है और साथ ही वहाँ मौजूद लोगों की भी नज़र अब उस ताबूत पर जाती है जिसमें मोजी वहाँ पे वो उठ गया था, क्योंकि उसकी मेड ने अभी तक मोजी की लाश को उठाते नहीं देखा, इसीलिए उसे छोड़कर के सारे लोग मोजी को भूत समझकर वहाँ से भागने लगते हैं। फिर उसकी मेड मोजी की आवाज़ सुनकर पीछे मुड़ती है और वो भी डरी हुई थी, इसीलिए वो मोजी इससे पहले कि उसके करीब आता तो उसकी मेड मोजी को उल्टे हाथ घुमाकर देती है, जिससे मोजी वापस ताबूत में जाकर गिरता है।
फिर केर वो खुद को संभालती है और मोजी के वापस जिंदा होने की झूठी खुशी दिखाती है और वो मोजी को हक करने वाली थी, लेकिन मोजी उसे रोकते हुए कहता है कि तुम ये क्या कर रही हो, हम पहली बार मिले हैं, थोड़ी तो तमीज़ दिखाओ। फिर उसकी मेड मोजी को एक हाथ देती है जिससे वो ताबूत से बाहर जाकर गिरता है और फिर केर कहती है कि मास्टर ये आप क्या कर रहे हैं। फिर केर कहती है कि लोग अब खुश होंगे कि हमारे मास्टर मौत के मुंह से वापस लौट आए हैं। तो उसके बाद मोजी अब वो खुद को और अपने आसपास की जगह को नोटिस करता है और फिर वो केर से पूछता है कि ये कौन सी जगह है। अब केर बताती है कि ये तियानजिंग राज्य का राजमहल है और आप अपने घर में हो। मोजी पूछता है कि क्या ये कोई प्रैंक है, तो केर कहती है कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, आप क्या कह रहे हो। फिर मोजी अब वो खुद से कहता है कि एक लड़की मुझे इतनी ज़ोर से कैसे मार सकती है, और वो अब वो गुस्से में ताबूत पर एक मुक्का मारता है जिससे उसे अब वो खुद ही बहुत ज़ोर की चोट लग जाती है। अब मोजी अपनी जगह से उठने लगता है जिसमें केर उसकी हेल्प करने लगती है। तो मोजी कहता है कि इसकी कोई नीड नहीं है, मैं अब खड़ा हो सकता हूँ। तो फिर केर कहती है कि क्या आप मुझसे नाराज़ हो, क्योंकि इससे पहले आप मेरे हेल्प के बिना आप कुछ भी काम नहीं करते थे, यहाँ तक कि आपको वॉशरूम जाने के लिए भी मेरी हेल्प चाहिए होती थी। मोजी पूछता है कि क्या मैं इतना यूजलेस हूँ, तो केर कहती है कि नहीं ऐसा नहीं है, आप हैंडसम तो हो ही। फिर उसे मोजी केर को thank you बोलने के लिए उसकी तारीफ़ करता है और केर शर्माते हुए फिर मोजी को एक हाथ दे देती है जिससे वो ज़मीन पर दूर जाकर गिरता है। और फिर अगले सीन में मोजी केर से अपने परिवार के बारे में पूछता है कि क्या मेरे कोई भाई बहन हैं, तो केर कहती है कि नहीं। मोजी पूछता है कि और मेरे पेरेंट्स, तो केर बताती है कि तुम्हारे पेरेंट्स भी नहीं हैं। ये जान कर के मोजी बहुत ज़्यादा वो खुश होता है क्योंकि अब बिना कोई झंझट सारी प्रॉपर्टी उसकी होगी। और फिर वो मिरर में अब वो खुद को देखने लगता है। मोजी को अपना नया लुक भी अच्छा लगता है, तो तभी वो मिरर में से किसी का रिफ्लेक्शन देखता है जो उस पर नज़र रखे था। अब अगले सीन में मोजी के ग्रैंडपा लाओजून को दिखाया जाता है जो उन तीन फैमिलीज पर अपना गुस्सा निकाल रहे थे जिन पर उन्हें शक था कि इन्हीं तीनों में फैमिली में से तो किसी ने मोजी को मरवाया है, लेकिन इनके पास कोई सबूत नहीं था तो वो इन फैमिलीज के अगेंस्ट अब कुछ नहीं कर सकते थे। अब अगले सीन में केर मोजी को उन्हीं तीन फैमिली के बारे में बता रही थी जो उसे मारने पर वो तुले हुए हैं, डोगो फैमिली की फैमिली और तियान फैमिली। और फिर केर मोजी को एक लंबी सी लिस्ट दिखाती है जिसमें मोजी के लिए उसके जन्म से लेकर के अब तक लोगों के मन में जो उसके लिए नफरत है जिसकी वजह से वो मोजी को मारना चाहते हैं।
और अब मोजी को रियलाइज होता है कि उसे यहाँ आकर बहुत बड़ी गलती हो गई है। तो केर मोजी का मूड ठीक करने के लिए कहती है कि आप इतने हैंडसम हो कि जल्द ही प्रिंसेस रीमू आपके शादी के लिए वो चुनने वाली हैं, जिस वजह से बहुत सारे लोग आपसे जेलस होंगे। फिर वहाँ मोजी के अंकल आते हैं जो मोजी को जिंदा देखकर बहुत ज़्यादा वो खुश नहीं लग रहे थे और वो मोजी को यूजलेस कहते हैं। तो मोजी पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कहता है कि तुम यूजलेस किसे कह रहे हो, क्या तुम्हें दूसरों की रिस्पेक्ट करनी नहीं आती? तो मोजी के अंकल कहते हैं कि रिस्पेक्ट ऐसे ही नहीं मिलती, उसे कमानी पड़ती है। फिर अंकल मोजी से तरबूज खाने मांगते हुए अपना हाथ मोजी की तरफ बढ़ाते हैं, लेकिन मोजी उनसे आसानी से बचकर कहता है कि तरबूज खाने हैं तो आपको ये मांगने आने चाहिए। लेकिन ये सब मोजी बस अपने इमेजिनेशन में वो कर रहा था। तो असल में तो अंकल मोजी को हाथ पकड़कर अपनी पावर से उसे जलाने लगते हैं और अंकल कहते हैं कि अगर ये तुम्हें दर्द कर रहा है तो तुम चीख सकते हो, लेकिन मोजी उन्हें करारा जवाब देते हुए कोई आवाज़ नहीं निकालता। फिर अंकल उसे जाने देते हैं। फिर केर मोजी के हाथों पर एक दवाई लगाती है जिससे मोजी के हाथों के जख्म तुरंत भर जाते हैं। फिर अंकल मोजी के अब वो ग्रैंडपा को ये न्यूज़ भेजते हैं कि मोजी अभी जिंदा है। एक आदमी ये मैसेज लिए लाओजुन के पास जाता है, जहां लाओजुन अभी भी इन तीनों फैमिली पर इल्ज़ाम लगा रहे थे कि तुम ही तीनों फैमिली में से किसी ने मोजी को मरवाया है। डोगो फैमिली का आदमी कहता है कि क्या तुम श्योर हो कि मोजी मर गया है? फिर ली फैमिली का आदमी कहता है कि तुम्हें पहले चेक करना चाहिए कि मोजी मरा है या अभी भी जिंदा है। तभी वहाँ वो आदमी मोजी के जिंदा होने की न्यूज़ ले लाओजुन के पास आ जाता है। फिर ली फैमिली को चेस खेलते दिखाया जाता है जो मोजी के जिंदा होने की न्यूज़ पर ही बात कर रहे थे। ली फैमिली के आदमी जिसे आज कोर्ट में लाओजुन मोजी को मारने का इल्ज़ाम लगा रहे थे, वो ली फैमिली के यंग मास्टर को कहता है कि जिस तरीके से लाओजुन हम पर भड़क रहे थे, उसे लगता है कि मोजी उसकी कमज़ोरी है। फिर ये दोनों किसी आयरन सेफ की बात करते हैं और वो बूढ़ा आदमी कहता है कि क्या होगा अगर वो आयरन सेफ को तोड़ने में कामयाब रहे। तो यंग मास्टर कहते हैं कि अगर ऐसा हुआ तो इसका मतलब ये होगा कि वो मोजी नहीं है। अब अगले सीन में हमें मोजी को दिखाया जाता है जो अपनी फाइटिंग मूव्स की प्रैक्टिस कर रहा था और आईएसआई प्रैक्टिस के दौरान वीपैड पर एक मुक्का मारता है जिसे उससे बहुत दर्द होता है और अब तक उसे ये समझ आ गया था कि मोजी का शरीर बहुत कमज़ोर है। फिर वो एक पत्थर पर बैठ जाता है और अपने हाथों पर एक बर्थ मार्क को देखने लगता है।
जो अब शाइन करने लगती है और अचानक मोजी को दर्द महसूस होने लगता है और वो बर्थ मार्क अचानक उसके हाथों से गायब हो जाता है और फिर उसके बाद मोजी को बहुत तेज सर दर्द शुरू हो जाता है और वहाँ की ज़मीन अब फटने लगती है और अगले सीन में मोजी को जलते हुए दिखाया जाता है, जो बहुत दर्द में था और फिर उसके सामने एक विशाल सा रेड आर्मी टावर बनकर अब वहाँ पे खड़ा हो जाता है और ये एपिसोड यही एंड हो जाता है। आप सभी comment में ज़रूर बताइएगा कि आपको इस सीरीज़ की पहली एपिसोड कैसी लगी। मिलती हूँ अगले एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay safe and stay happy and thanks for watching. Stay tuned for the next episode.